Volvo xc40 recharge को भारत में लॉन्च कर दिया गया है। कंपनी ने इसे पचपन दशमलव नौ शून्य लाख रुपए की कीमत पर लाया गया है। Volvo xc40 recharge की बुकिंग 27 जुलाई से कंपनी की वेबसाइट पर शुरू की जाएगी। इसे पचास हजार देकर बुक किया जा सकता है। पेट्रोल मॉडल के मुकाबले यह इलेक्ट्रिक मॉडल ग्यारह दशमलव चार शून्य लाख रुपए महँगी है। इसे कंपनी लोकली असेंबल करने वाली है। Volvo xc40 recharge के फेसलिफ्ट मॉडल को भारत में लाया गया है और इसमें सामान्य बदलाव किए गए हैं। नए मॉडल में थोर हैमर डीआरएल व नए स्टाइल वाले बम्पर दिया गया है। पेट्रोल मॉडल के मुकाबले यह 15 मिमी लंबी है, लेकिन इसके ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ी कम 175 मिमी है। इसमें ब्लैकड आउट ग्रिल व नए डुअल टोन 19 इंच के अलॉय व्हील्स दिए गए हैं, जो कि चार सौ बावन लीटर के बूट स्पेस के साथ आता है। इस इलेक्ट्रिक कार में इंफोटेनमेंट व टेलीमेटिक xc60 फेसलिफ्ट से लिया गया है। इसमें नए डिजिटल डायल व नया एंड्राइड आधारित इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है। इस कार में ड्राइवर को गूगल मैप्स व असिस्टेंट ईसिम की मदद से प्ले स्टोर के कई ऐप दिए गए हैं। इस कार में panoramic sunroof, wireless phone charging, sensor आधारित एडीएस तकनीक दिया गया है। Volvo xc40 recharge में कनेक्टेड कार तकनीक, पावर वाली front seat, driver seat memory के साथ व premium Harman Kardon sound system दिया गया है। वॉल्वो इस इलेक्ट्रिक कार पर तीन साल की वारंटी व बैटरी पर आठ साल की वारंटी दे रही है। वहीं इस इलेक्ट्रिक कार के साथ 11 किलोवाट का वॉलबॉक्स चार्जर दिया जा रहा है। Volvo xc40 recharge में अठहत्तर के डब्ल्यू एच की बैटरी दी जाएगी, जो 150 किलोवाट डीसी फास्ट चार्जिंग की मदद से 10 से 80 परसेंट चार्ज सिर्फ 33 मिनट में चार्ज हो जाती है। वहीं 50 किलोवाट फास्ट चार्ज की मदद से 2.5 घंटे में 100% चार्ज हो जाएगी। कंपनी का दावा है कि यह इलेक्ट्रिक कार 418 किलोमीटर का रेंज प्रदान करेगी। कंपनी xc40 recharge को ट्विन वर्जन में उपलब्ध कराती है। इस कार में दो इलेक्ट्रिक मोटर दिया गया है, हर एक्सल में दिया गया है, जो 408 एचपी का पावर व 660 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। यह कार सिर्फ चार नौ सेकंड में शून्य से 100 किलोमीटर की गति प्राप्त कर लेती है। यह इलेक्ट्रिक कार पेट्रोल मॉडल के मुकाबले 400 किलोग्राम अधिक वजनी है और इसका वजन 2188 किलोग्राम रखा गया है।